सब्सक्राइब नमस्ते आज बहुत दिनों के बाद सोचा आपसे कुछ बात साजह करूँ आज जलना बिजनेस के बारे में बात करते हैं तो business can be of any type, यह किसी product manufacturing के बारे में हो सकता है, या किसी service के बारे में हो सकता है, services देते हैं न लोग, या समझ लिए consultation के बारे में है, teaching के बारे में भी हो सकता है, बहुत सारी चीज़ें हैं जो business के under-govern होती है, तो business fruitful होने के लिए, जरूरी क्या है, तो आठ पईये हैं, एक वील के, eight spokes of a wheel called business, तो अगर ये आठों के आठों spokes आपके ठीक से काम कर रहे हैं, तब ये एक circle तयार हो जाएगा, जिसके केंद्र में आपका product है, इन में से कोई एक spoke भी अगर हिल गया, तो business fruitful या fructify नहीं होगा, तो क्या जान ले इनके बारे में कुछ, ये क्या है, eight spokes, तो eight spokes में पहला spoke जो है, वो है ideas and know-how के बारे में, क्या आपको आपके product के बारे में ठीक से know-how है, क्या idea है आपको के आप जिस product को लेके market में आ रहे हो, उसकी वास्तविक उपयोगता क्या है, तो ये product के बारे में हुआ, idea about the product, know-how about your product, ये पहला spoke है, दूसरा spoke बनेगा, क्या आपको ये मालूम है, कि आपके इस product के लिए customer कौन है, targeted customer कौन है, potential कौन रखता है, जो आपसे इस product को, इस service को, इस consultation को buy करेगा, तो market के बारे में कोई अन्दाचा है आपको, ये दूसरा product है, दूसरा spoke है, marketing का, तीसरा spoke आता है, चलो market के बारे में तो मालूमत हो गई, x, y, z, group है, जो आपका product buy करेगा, तो अभी इस group को target करने के लिए, आप sales कैसे monitor करोगे, sales को कैसे आगे लेके जाओगे, ये तीसरा spoke है, sales का भी हो गया, अभी सबसे ज़रूरी और अहिमेद मेदेट वाली चीज़ है, most and foremost, accounts, और उसके साथ finance, देखो product है, product के बारे में नोहाओ आ गया, market उसका establish हो गया, मालूम हो गया आपको कौन से market में जाना है, उसको sales कैसे करना है, वो भी define हो गया, लेकिन इस सब के लिए, पैसा तो लगेगा ना भई, तो पैसा या finance, ये चवथा spoke है, पाचवा spoke, उतना ही important है, जो है HR, human resources का, किसी भी चीज़ को, आपको market में sale करने के लिए, कुछ ऐसी एक व्यवस्था करनी पड़ती है, जिसके लिए specific लोग लगते है, जिसके लिए आपको human resources, या जिसकी जानकारी, जो रखते है, उनके पास जाना ज़रूरी है, पाच हो गए, छटा spoke, HR हो गया, HR के बाद क्या है, तो HR के बाद आपका जो spoke आता है, वो है legal का, तो इसमें legal चीज़े क्या है, इनके बारे में समझना बहुत ज़रूरी है, legal चीज़ों में क्या-क्या हो सकता है, एक आपका जो product है, उस product का कुछ registration है क्या, क्या इसके लिए कुछ taxation के लिए आपको registration करना ज़रूरी है, यह से माल लीजिए GST essential है, अगर आपको इसको export करना है, तो export करने के लिए भी आपको कुछ registration करने ज़रूरी होते है, manufacture करना है, तो manufacturing के लिए registration करना ज़रूरी है, इन सब चीज़ों की legal एक आपको बाजू पूरी जो है ना, वो clear रखनी ज़रूरी है, यह 6 spokes हो गए है, साथवा spoke क्या है, 7th spoke is operations, तो operations अलग अलग चीज़ों की हैं, जैसे यह इसके पहले हम लोगों ने 6 spokes define कर लिये है, इन 6 spokes के operations अलग अलग है, तो operation का एक पूरा spoke बन जाता है, और last है management, आप इन चीज़ों को manage कैसे करोगे, अगर ये 8ों चीज़े आपके पास परियाप्त तरीके से उपलब्ध है, तो आपका business बहुत अच्छी तरीके से चलेगा, और वास्तु में, इन 7 spokes के लिए specific directions है, जहाँ कुछ imbalance होने की वज़ह से, कोई एक spoke आपका ठीक से काम नहीं करता है, मान लीजिये, जैसे आपको product का know-how पुरा है, लेकिन ये ही पता नहीं है, कि इस product को buy कौन करेगा, ये अगर आपको पता नहीं है, इसका मतलब, कोई एक दिशावास्तु में ऐसी है, जो imbalance होने की वज़ह से, आपको exact market को connect नहीं कराती है, या मान लीजिये, आपके legal compliance अगर clear पूरे नहीं हो रहे हैं, तो वापिस कोई एक specific दिशावास्तु में है, जो कुछ imbalances होने की वज़ह से, आपके लिए government से repeated, क्या लाती हैं? inquiries लाती हैं, ये document submit करो, ये document submit करो, आपका GST का चलन का problem है, income test का problem है, या मान लीजिये, आपको अगर कोई product, विदेश में बेचना है, तो विदेश में बेचने के लिए, उसके लिए कुछ अलग formalities करनी ज़रूरी है, उसका documentation clear नहीं है, तो ये देखना ज़रूरी है, क्या उस दिशा में कोई imbalance है? अगर सब चीजे ठीक हैं, लेकिन आप business managing नहीं कर पा रहे हो, आप हडबड़ा गए हो, बहुत सारी orders आ गई, अरे यार, अभी कैसे करूँ मैं, orders आने की वज़े से आप खुश तो हो गए, लेकिन जब orders को, आपको timely deliver करना है, तब दिक्कते आ रही है, तो क्या operations में दिक्कत है, या management में दिक्कत है, तो इन दिशाओं में कोई imbalance है क्या, तो इन दिशाओं में imbalances होने की वज़े से, तकलिफें आ सकती है, येसे मान लीजिए, अगर मैं आपको बताओ, पूर्वदिशा आपको सही customer के साथ connect कराती है, देखो एक हिंड तो दे दी मैंने, पूर्वदिशा सही customer मतलब मार्केट में आपको exact customer के साथ connect करने के लिए, इस्ट जो है, पूर्वदिशा जो है, वो सहायक बनती है, तो पूर्व में, अगर कोई बाधाये हैं, कोई imbalances हैं, तो वो connect नहीं कराएगी, similarly, orders बहुत सरी आ गई, लेकिन इन orders को time to deliver करने के लिए आपके पास finance ही नहीं है, तो simple सी बात है, यह तो सबको मालूम है, finance को govern करने वाली, govern करने वाली एक ही दिशा है, fire वाली, क्योंकि finance is fire, money is fire, तो southeast, तो imbalance in southeast, आपको financial problems create करा सकता है, जिस से आप timely deliver नहीं कर पाओगे, तो 8 spokes है, 8 spokes के साथ, अगर यह wheels आपके perfect, मतलब spokes पूरे connect हो गए, तो wheel complete हो जाता है, जिसका core product है, और वो core product जो है, वो core product आपका सही तरीके से, आपने customer के पास, proper in its shape, in its originality पहुँच जाएगा, आपको अगर इन चीज़ों के बारे में, ज्यादा जानना है, तो आप मुझसे संपर्क कर सकते हो, लेकिन इसके लिए, एक auto-cad layout, या architectural layout, बहुत essential है, हाँ, और एक बात, आपकी जन्मपत्री में भी, इन चीज़ों के बारे में, बहुत कुछ लिखा होता है, जैसे मैं अगर आपको बताओ, आपका 7th box, जन्मपत्री में 7th box, मतलब 7th house, 7th भाव, ये customer के साथ connect होता है, उस भाव में बैठी हुई राशी, आपको बताएगी, कौन सी दिशा, आपके लिए customers लाने के लिए, बेहद important है, और साथ में, कोई planet अगर वहाँ बैठा है, तो वो भी कुछ चीज़े बताएगा, तो ये दोनों चीज़े, मतलब वास्तु है, साथ में जोतिश है, इनका मिलाफ करके, हम business में, बहुत अच्छी तरीके से, लाभ लेके आ सकते हैं, आप मुझसे contact कर सकते हो, महावस्तु के website पे, आपको मेरे details मिल जाएंगे, जिस पे आप contact कर सकते हो, और अपने लिए, एक appointment बुक करा सकते हो, थैंक यू, मैं वापिस आपके साथ connect हो जाऊंगा, कभी एक बार, किसी दूसरे subject के साथ, तब तक, be happy, stay happy, and healthy as well, बाबाई, थैंक यू.